नमस्कार प्रियाजनों आप सबीका मेरी चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ आपकी अपनी शुब्दिन्दक वीना शर्मा आप आई मेरी चैनल पर आपको बहुत-बहुत धन्यवाद आज एक ऐसा छोटा सा अमवस्या का उपाई लेके आई हो जो की एक ही दिन का उपाई है और बच्चों के तुरंट शिगर विवा का उपाई है वैसे तो देखिए कल की तारिख में जो अमवस्या थी रात को दिवाली की लेकिन आज भी उद्य तित्थी के हिसाब से लोग द जगातार देरी हो रही है उनको सिर्फ और सिर्फ यह एक की दिन का उपाई करने की जरूरत है एक ही बार में करें और वो बच्चे भी जरूर करें जो विवा की देर तो जियल ही रहे हैं साथ में जिनको कहीं कोई रिष्टा पसंद है कोई लड़का किसी लड़की को करती है और वो शादी करना चाहते हैं एक बात दूसरी बात ये कि हो सकता है arranger marriage में भी कहीं आपको कोई रिष्टा पसंद हो और रिष्टा हो ना रहा हो आप चाहते हो वो रिष्टा हो जाए तो ऐसी गंडिशन में भी आप इस उपाएग को कर सकते हैं और तीसरी बात कि वह बसाओंगी मैं आपको सबस्केर आप इस सिक्के को जो आपने शुरू में ही देख लिया होगा कि एक रुपे के सिक्का पाए यह ל days सिक्का आपको अपने पूजा हर में लेकि बैठना हो गाUI सुपसे पहले पूजा घर में लेके बैठना को उस अपने इश्ट देव या भगवान के आगे इस सिक्के को आपको धोपुंचकी साफ करके धोके उन्के आगे रखना होगा रखने के बाद उसके ऊपर आपको कुछ सामगरी चड़ानी होगी जैसे कि रोली जरूर चड़ाइए उस पर एक बात अक्षद जरूर चड़ाइए यानि कि चावल हल्दी जरूर चड़ाइए तीन चीज पका याद रखिए आप ये तीनों चीजें आपको जरूर सेंट और प्रफ्यूम कुछ बिए सप्रे कर दीजेगा और अगर आँगरवत्ति कि पास में जला दीजेगा ये सब करने के बाद आपको बिंटी प्रात्ना करना है बहगवान के आगे जिस भी देवी देवता को मानते हैं उसी के आगे अगर उसका कोई मंतर आपको आता है संख्या की चिंता मत करिए कितनी संख्या में करना है दो मिन्ट करिए तीन मिन्ट चार मिन्ट पांच मिन्ट तक उनके आगे बैठके आप जब कीजिए उस मंतर का जिसी भी देवी देवता को आप मानते हैं उनका जब करने के बाद उस सिक्के को जैसे ही आपका दिपक वगारा किया होगा पूजा के आगे वो ओफ हो जाए तो उसको सिक्के को रात को अब यहां किसी को जादा बताने की जुरूरत नहीं है कि क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं सिक्का उठाए और सिक्का उठाके और अपने तक्ये के नीचे रख लीजिए देखिए यहां तक्की पर किरिया जो थी तक्ये के नीचे रखने तक्की पर किरिया ये मम्मी पापा भी इस उपाई को बच्चे को ये करके दे सकते हैं बच्चे अगर ना करना चाहें हाँ उनके तक्ये तक्ये के नीचे बच्चो में रखेजिए आप जैसे ही सोते हैं आपका दाहिना साइड कौन सा है उस साइड में आप पिस सीक्के को उस साइड में रखनेके बाद सुभेच जैसे ही आप उठते हैं उठने के बाद नहाद हो लेते हैं अब आपको पता है कि यह मैं जहां चाहता हूं रिष्टा जिस शहर में गाओं में कहीं भी लोकल में या कहीं भी कोई भी रिष्टा है जहां मैं चाहता हूं अगर तो आप वो जानते हैं वो साइड फिर तो आपक ओपीको घर से बाहर जाना है घर से बाहर थोड़ा सा सुनी सिनी जगा में जहां सुनापन हो क्योंकि इस काम को करते हुए लोग आपको ना देखते सी इस शिख्ए को ले जा Başव ले जाते भकत आपको लोगанд को देखते इसके साथ ही मैं आपको ये कहना रह गया मेरा कि जब आप रात को सिक्ट को नीचे रखें तक्यां के तो उसक्त अपनी विंटी-प्राथ्फना जूरू करें उस रिष्टी के बारे में में करें उस रिष्टे के बारे में इमेजन करें जिसका जिस जहां आप शादी करना चाहते हैं जिसे आप पसंद करते हैं आपका मन पसंद रिष्टा है उसका इमेजन करें और सुबह तक यह की नीचे से उठाते साइब चाहिए नहीं रिषता को इस सिक्के को दिशा में फैंकना है आपको दिशा पता होगी जरूर पता होना चाहिए उस साइड का थोड़ा सा अंदाजाि भी हो ना आपको जैसे बहुत बार नहीशjo होता कि फलां गाओं फलां शहर अब मुझे कहा जाए कि दिल्ली की साइड में है या वो कोई भी एरिया महाराष्टर का बॉंबे की साइड में या ऐसे शहरों को पता मेरे को भी नइए पता हो सकता कई बार तो इस तरह का आप कलपना करते हुए आप उस दिशा में वह सिक्का फैंक दीजिए और फैंकने के बाद आप जोर से फैंकिएगा किदर चला जाए सिक्का आप चिंता मत करना कि कहां चला गया लेकिन थोड़ा जोर से फैंकिएगा यही नहीं हो कि आपके पैरों के पास ही गिर जाए वहां पर उपर की तरफ आकाश में देखते हुए न क्यांकि हम पिर्थि पर देखके तो सदा ही चलते हैं लेकिन आशवान में भी जहां वो बेटा है उसको Monkeyада जोड़ के अपनी बिंतीरबार्तना, उसको हाथ जोड़के, हाथ जोड़के, उब आकाश में देखके, कहिएगा कि मुझे किसी बास ग्यान नहीं ना दिश्या का, ना किसी उपाय का कुछ भी नहीं है, जो कुछ मैंने किया है, यह मेरा सफल हो, यह जुरूरी नहीं है कि कभी भी अभी कोया मौस्या हो जब भी आपको फुर्सित मिले तभी करें इसको और आप देखेंगी जिस महीने करेंगे उसी महीने ही आपका विवा पक्का होगा और शादी तोरंत होगी इस उपाय को करके देखिए ना जाने कितने बच्चों का इस में जोग संजोग बैठेगा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल पर पहली बार आयों सब्सक्राइब करना कभी भी न भूले कमेंटर बक्स में हरहर महादेव वश्य लिखें थैंक्स फॉर वाचिन